क्रिकेट खिलाडी महंदर सिंग धोनी एक नए संकट में फस गए हैं जी हाँ सुप्रेम कोट ने आमरपाली समूह और क्रिकेट खिलाडी महंद सिंग धोनी की कमपनी रिती स्पोर्ट्स मेनेजमेंट प्राइवेट लिमिटेट के बीच हुए समझूते को कानोनन गलत बताया है कोट की ओर से न्यूग फोरेंसिक ऑडिटर की रिपोर्ट पर गोर करने के पाक कोट ने अपने एतिहासिक फैसले में यह कहा कि रीती स्पोर्ट्स मेनेजमेंट प्राइवेट लिमिटेट याने आर एस एम पी एल से रियल स्टेट समूह द्वारा बुक्तान की गई को प्रमोट करने के लिए उनकी कंपनी आर एस एम पी एल के साथ संदिक्द समझोता किया था रियल स्टेट समूह ने प्लेट खरीदानों का पैसा गेर कानोनी रूप से दूसरी जगह मोरने के लिए कदम उठाया था शेश कोड़ द्वारा मनजूर और्डिट रिपोर्ट में कहा गया है कि आमरपाली सफारी डेवलपर्स प्राइविट लिमिटेड ने आर एस एम पी एल को 2009-2015 के दौरां कुल 42 करूर 22 लाख में से 6 करूर 52 लाख रुपे का बुक्तान किया रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि 22 नूमबर 2009 में किये एक समझोते किता आर एस एम पी के साथ आमरपाली सम्मू ने कई समझोते किये थे नौमबर 2000 के समझोते के तहद धोनी आर एस एम पी एल के एक प्रतिनीदी के साथ तीन दिनों के लिए चेर्मेन के रूप में उपलब्द रहते हैं फॉरेंसिक आडिटर ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि यह शर्त पूरी करने के लिए कोई दस्तावेज रिकॉर्ड पर नहीं है यह इस पस रूप से दर्शाता है कि यह समझोते सिर्फ वरीती स्पोर्ट प्रबंधन प्राइवेट लिमिटेड कमपनी को राश्री का भुकतान करने के लिए किये गए थे और यह संदिक्द समझोते हैं जो आरेस एम पी एल को भुकतान करने के किये गए जेस्टिस अरुन मिश्रा और जेस्टिस यू यू ललित की पीट ने अपने 270 प्रष्ट के आदेश में कहा कि हम महसुस कर रहे हैं कि घर खरीदारों का पैसा गेर कानून रूप से गलत तरीके से आरेस एम पी एल को दिया गया था और अब महां से उसे वापस लिया जाए इसका कारण यह है कि हमारे विचार से यह समझोते कानून की कसोटी पर खरे नहीं उतरते हैं इसी साल अपरेल में दोनी शिश कोट पहुँचे थे उन्होंने पांच ज़र पांस सो वर्गफित के पेंतर हाउस पर अपने माली गाना अधिकार के सरंग छंड की मांग भी की थी आमरपाली की एक परियोजना में दस साल पहले उन्होंने इसे बुपी कराया था कुल मिलाकर महन सिंग दोनी की कमपनी द्वारा की गई इस अवेद लेंदेन को लेकर जो कोट ने एक्षन लिया है उसके बाद दोनी की कमपनी एक नई मुसिपत में फस गई है दोनी वैसे भी इन दिनों बुरे दोर से गुचर रहे हैं हाले में वर्ल कप में वे गलत रूप से रन आउट हो गए और इसके बाद अभी वे सेना की सेवा में वापस चले गए हैं जहां दो माह तक वे सेना में अपनी सेवाइं तेंगे